अलो गाइस मेरा नाम है शिवम भार्गौ आप देख रहे हैं YouTube चैनल फुलाउन गाइड दोस्तो आज किस वीडियो में हम लोग एक और बहुत ज़्यादा मज़ेदार जबर्जस चैप्टर पढ़ने जा रहे हैं जिसका नाम है दोस्तो समकालीन दच्छिड एशिया समकालीन दच्छिड एशिया यह दोस्तो क्लास 12 का पॉलिटिकल साइस का चैप्टर नंबर 5 है और बिसिकली बहुत ज़्यादा मज़ेदार चैप्टर है लेकिन आप मेंसे बहुत सारे लोग ना बहुत ज़्यादा तेचपाल है तेचपाल होना चीए मैं चाहत हूँ कि आप दच्छिड पूर्वी एशियाई देश जो है वो अलग है और यहाँ पर जो दच्छिड एशियाई देश है दोस्तों यह अलग-अलग देश है तो इस चैप्टर में दोस्तों आपको पढ़ने में काफी ज़्यादा मज़ा हैगा क्योंकि इसके जितने भी कंट्रीज है न चैप्टर को बिसिकली मैं यह कह सकता हूं कि यह चैप्टर ना बहुत ज़्यादा के लिए मज़ेदार होने वाला है क्योंकि जैसे जैसे आप इस चैप्टर को पढ़ते जोगे आपको बहुत सारी नई-ई-ई-बाते पता चलती जाएंगी जो हो सकता है हो सकता है सायाद कि आप पहले कभी ना सुनी हो तो क्यागिया बढ़ना हैं सचेप्टर में दोस्तों सबसे बहले हम दचचटी एशिया के बारमें विस्ठार से जाने हिए ठीक है और इससे और इस से रिलेटेड जितने भी देश और इनके relation कैसे दोस्तों ये हम देखेंगे फिर हमने इनके बीच में सांधी और सायोग कैसे बना रखा है ये देखेंगे ये जो बेसिकली सांधी और सायोग वाला जो टॉपिक है दोस्तों ये आपके chapter no.4 में खिसका दिया गया है मतलब भी chapter 7 आगर के chapter no.4 में डाल दिया ग होगे क्यों क्योंकि ना तो इस chapter में कुछ भी cut हुआ है ठीक है ना ही तो इस chapter में कुछ भी add हुआ है तो ना तो कुछ हिस में से जो है subtract किया गया ना ही तो add किया गया जितना chapter आपकी book में दिया हुआ है उतना ही है बस जब नेपाल के बारे में आप पड़ोगे तो आपको थोड़ी बहुत dates जो है जो तारीके हैं वो और add हो गई है क्योंकि book में जो हो सकते आपके पास में दो साल पुरानी book हो या एक साल और अगर आप मेरी यह जो इस chapter की सारी वीडियो दिखोगे तो आपको मैं guarantee दे रहाँ कि आपको किसी भी book की और extra जरुवत नहीं पड़ेगी एक भी line पढ़ने के लिए एक भी answer खोजने के लिए आप वीडियो को complete देखो आपको सारे answer जो है इस chapter के वो मिलाएंगे मैं बुरे के बुरे marks प्राप्त कर सके आपके वर इच्छा में है ना तो आईए दोस्तों श्राट करते हैं सबसे पहले chapter का थोड़ा मोड़ा introduction और रुजी के साथ में दच्छिड एशिया क्या है इसके बारे में लोग बात करते हैं तो देखो दच्छिड एशिया को ना सबसे मैप से देखो यह आपका मैप है ठीक है भारत का मैप जिसके अगल बगल में हमारे वह सारे देश पढ़ते हैं यहाँ अगर आप देखोगे दोस्तों यह पाकिस्तान है ठीक है इसके बाद में नेपाल तो मैं हाप नंबर भी लिख रहा हूं ताकि आपको पता चले मैं मान समझना है तो यह जरूरी है कि आप आप समझ करके रखें अब आप में से बहुत से लोग बोलेंगे कि भाइए अफ्गानिस्तान भी तो दछ्णी एशिया में और चाइना भी तो दछ्णी एशिया में आता है लेकिन उनको हम यहाँ पर नहीं एक बरेंगे क्योंकि उनका कभी-कभी होता है दच्छड़ी एशियाई देशों में बट उनका जो है कोई भी इस वाले चैप्टर में बयान बखान नहीं दिया गया है तो बेसिकली हम दूस्तों क्या गरेंगे हम यहाँ पर इन साथ देशों के बारे में जानेंगे कौन गों से साथ देश बांगला कैसी लोकतांत्रे कि स्थिती रही क्योंकि हम पढ़ रहे हैं पॉलिटिकल साइनस इसलिए पॉलिटिक्स कैसी उनकी सिचुएशन नहीं वह हमें समझने है भारत के बारे में हम इस चैप्टर में नहीं समझेंगे आप पूछोगे क्यों नहीं समझेंगे भाई तो भारत के इस बारे में जो लोकतांत्रे कि स्थिती है जब अपना देशाजाद हुआ उसके बाद में दूस्तों लोकतांत्रे कि स्थिती को आज तक पहुंचने में बहुत सारे बदलाव देखने पड़े on सारी चीजह देखनी पड़ी है तो उसके नहीं एक छोड़ी सी एडिंग है जो कि मैं आप इस वीडियो में पढ़ा दूँगा या आगे आने वीडियो में बढ़ाऊंगा ऐसे बुटान, मालदीप, नेपाल, पाकिस्तान, स्री लंका तो इन में जो लोकतांतरिक इस्तिती रही या फिर लोकतांतरिक नहीं बोलेंगे सिप डाली किस देश में है वो इस इन इस चैप्टर में आपको कवर करना है तो बिसिकली देखो अप मैं चैप्टर को सीरेसली स्टार्ट करों यहां से आपको काफी कुछ ना बड़े ध्यान से समझना है सारी बतों को ठीक है तो बिलकोल भी इदर उदर अपना ध्यान मत बढना अराम से Joismas June I should I should बारे में तो अब भागोली किसली को देखो क्योंकिुकि भगोली के सिधिक के ही कालडर हम राजनितिक इस्तिति को समझ पाएंगे तो यहां पर आप देखो, यहां पर बहुत बाड़ी इलाका है ना आपने मैप में कभी गुगल मैप खोलकर करके देखो उसमें आपको यहां पर बहुत बड़ा पहाड़ी लाका देखने को मिल Guin problème Mतलब पहाड़ी यह फ shar़arma परवत की परवस रंकला यह पूरी दुस्तों यहां पर देखो यह पूरी सीमा समुद्र से लगती है यहाँ पर Bay of Bengal है, यहाँ पर दोस्तो Arabian Shagar है, यहाँ पर दोस्तो पीछे साइड में प्रशान महा सागर है और इधर साइड में अगर आप देखो के दोस्तों तो यहाँ पर चाइना बढ़ता है यह नेपाल जो है यह पूरी तरीके से बॉर्डर से घिरा हुआ है, यह समुद्र से घिरा हुआ नहीं है पाकिस्तान के पास में एक तरफ में समुद्र का इलाका है लेकिन बांगलादेश के पास में भी है मालदेव के पास में भी है, स्रेलंका के पास में भी है तो यह भूटान और यह नेपाल इन दोनों देशों के पास में समुदरी लागा नहीं है लेकिन फिर भी आपकी यहां की जो भोगोलिक इस्तिती है दोस्तों वो कई जगों पर पठा रही है, कई जगों पर शाम है, कई जगों पर विशम जगए है कहने का मतलब यह कि अलग-अलग जगए हैं अलग-अलग इलाके हैं, अलग-अलग भोगोलिक इस्तिती हैं जिसके कारण दोस्तों जो यहां के लोग हैं लोगों में विविदताएं भी बहुत हैं विविदता का मतलब आप समझते होगे, विविदता का मतलब जो होता है अलग अलग परकार के लोग है ना विए तमतलब अलग अलग परकार के चीज़े तो यह जो सारी चीजे हैं जिसके कालड यहां पर दोस्तों जो लोगतंत्र है जो रास्तंत्र है जो देश में चलने वाली सम्मिधानिक पढ़ा लिया है वो भी बिल्कुल अलग अलग है अब यसे ही दोस्तों बाड़े में अपको बिल्क है और बांगला देश यह पढ़ा जाएगा तो का यह शाशन पढ़ा लिया हो कैसी रही बहुत जरूरी कि अगर आप साशन बढ़ाली समझेंगे तो ही आप चीजों को जो है समझ पाएंगे कि क्या चल रहे हैं देखो जब किर्केट का मैच होता है भारत और पाकिस्तान का तो हम लोग ना एक दूसरे के प्लेयर्स का एक दूसरे के हांसे आने वाले मेंबर्स का बड़ा आधर करते हैं और वहीं पर जब दोस्तों कोई और बात हो जाती थे तो हम लोग यह दूसरे को बड़ा बार गालीवा words देने लग जाते हैं जैसे कि कोई आतंग बात का मुद्धा हो जाए कोई बंव दोस्तों बात करना चाहेंगे भारत की जिसके बारे में आपको पहले ही बता दिया कि भारत की जो शार्षन बढ़ाली है वो दोस्तों हम लोगों को मतलब पढ़ने के लिए पूरा एक जो है अलग से बुक बनाया गया है और तो फिर बसता है हमारे पास में स्री लंका जो स्र और दोस्तों यहां पर स्रिलंका की साखन Cookie जाली है वो लोग-तांते लेक रहा हिए उसको आंनोर कर tätä बात करते हैं दो यह ओभ पांगलादेसमी क्या हुआ था बांगलाधेसमين दोस्तों जब स्रीट युद्ध च करहां जायो और फिकिफिलाध्विन वेंवी बास रहन ऑग जो है लोकतंत्र ही स्थापित है यहां पर लोकतंत्र ही जो है वो चल रहा है यहां पर और किसी प्रकार का शासन नहीं चल दा है जैसे ताना शार नहीं चल दा है तो यहां पर दोस्तों लोकतंत्र ही अच्छे से कायम है और यहां के जो जनता है दोस्तों उससे जो है अब पैर लग रहा है कुट्टा जो है रोटी खाने के लिए बठा बड़ा है तो आप इसका नाम बदा सकते हूं मुझे कमेंट करके ये दोस्त ये जो देश है दोस्तो ये है पाकिस्तान इनके सासन पड़ाली ना बहुत अजीव यह सब बोलते हैं दोस्तों कि भारत जो है वह हम सासन पड़ाली शुरू हो जाती है अपने आपको कभी टिकाई नहीं पाई तरीके से अपना भारत देख लो जब से दोस्तों देश आजाद हुआ तब से लुकतांतरिक है वहां पर ना तो आसक देश विखंडित हुआ ना ही तो अपने आपर कोई और प्रॉब्लम आई ठ लग हो जो पाकिस्तान है वर टूट चुका है ऐसे बहुत सारे लोग सायद नहीं जानते हुआ कि पहले पुर्वी पाकिस्तान था और पाकिस्तान था था मतलब पाकिस्तान जब अ लग हुआ था तो इथा ना तो छे एग chaos पर पक्रदेंग पुर्वीप पाकिрий है है त्कि भाई ख्याग के छासन में इन्होंने एक लोकतांत्रिक सरकार बनाई जबनाब किसके चक्कर बैंजियर भ्यच्टो ल率 दे रहा हूं इससे आप समस्ज जाना थोड़ासा उसके में दोस्तों एक और कोसिस करी तो नवाश शरीब जो थे उनके नित्रत में इन्होंने एक और जो है एक और बार लोगतांत्रिक सरकार बनाई लेकिन हुआ गया कि तो यहां पर पाकिस्तान को पाकिस्तान की बात करें यह जयांकि इस से ज़्यादा मतलब आ इस्थीर दूसरा देश कोई और है नीए वागही ने कोई नीए तो यहां पर पाकिस्तान की सारे प्राब्लम है थो सहर अगर हम लोग इसकी बात करें यह है प्यारासद देश अपना नेपाल नेपाल है ना यह है दो नेपाल इस नेपाल में भी दोस्तों कुछ ऐसी situation था यहां पर 1990 तक यहां पर दोस्तों रास्तंद समस्तों ना राजाओं transmis रहा यहाँ पर राजाओं के शाहरन नहीं दोस्तों जब जनता ने बड़ा ही जोर मचादिया की भाईया हमारे रोशी पुरी तरीके से लुक्तंदर आ गया है न सै तो यहां के है राजाते दोस्तों उन्होंने शुता旭ी सैपी तो इन्होंने लुक्तंदर के लिए संसत भगेरा दीरी बतलब बनवादी अब दीरे दीरे संसाथ बन गई लेकिन वहाँ पर दोस्तों एक और प्रॉब्लम शुरू हो गई माववादियों की माववादी जो थे वो चाहते नहीं थे कि लोकतंदर स्थापिदो और वो रास्तंदर को भी नहीं स्थापित करना चाहते थे तो इस तरीके से ए प्रॉब्लम शुरू हो गई माववादी लोकतंदर और रासतंदर में दीरे दीरे यहां पर जो है ना तो लोकतंदर सब्सक्राइब रह सका नहीं तो माववादियों का जूर चल सका जनता पर तो जनता भी कुछ ज्यादा बोल नहीं पाई यहां पर लेकिन 2002 से जब राजा का शासन दुबारा से सुरू हुआ रासतंदर जब शुरू हुआ तो जो जनता थी वो एक बार लोकतंदर का स्वात ले चुकी थी जनता को पता चल गया था कि भाई साब लोकतंदर नहीं चाहिए हमें राजा चाहिए ही नहीं तो राजा ने जबर जस्त जो मतलब आंदुलन को देख कर के जो इस टाइम के राजा थे कि आनेंद्र शींग उन्होंने आंदूलन को देख करके अपनी च्शोड़ तो इन्होंने 2008 में दोस्तों फवाइनली लोकतंदर को स्थ प्रदान मंत्री वगरा बने तो वह सब कुछ है हम लोग नेपाल के बारे में एक डेडिकेट वीडियो में देखेंगे इसके बाद में दोस्तों थोड़ा बहुत और अखर हम लोग देख लेते हैं यहां पर छोड़े देशना दो एक है यह भूटान और यह वाला देश कौन में कमेंट करके टाप दिये के वाला देश से ऐसे ऐसे आपने कमेंट को भी जो है चीटing करके किए आपने साथ में मुझे थोड़ी cheating कर रहो तो अगर आपको इस देश के बार इम पता है तो मुझे comment करके बता हो नहीं पता है तो कोई बात नहीं लिख दो कि मुझे नहीं पता अपने आपको बहुदली बनाने की कोशिश की तो इन्होंने अपने नीचे एक बहुदली शासन चलाना सुरू किया है तो वहाँ पर अभी भी कायम है मतलब election वगरा होते हैं दोस्तों वहाँ पर voting वगरा होती है इस तरीके से बहुदली शासन चलता है लेकिन इन सबका जो सबसे बड़ा अध्याश रहेगा वो रास्तंदर का ही राजा रहेगा तो कुल लागर कह सकते हैं कि एक ऐसा रास्तंदर जो सम्मिधान के हिसाब से च चली जा रही है ना अब यह बचा हुआ देश जिसके बारे मुझे उम्मीद आपने आतो कमेंट कर दिया होगा या तो आप सोच रहोंगों कि यह कौन सा देश है तो यह दोस्तों माल्दीव तो माल्दीव के बारे में बड़ी इंट्रेस्टिंग सी कानी है कि माल्दीव मे 1964 तक सल्तनत काल रहा था ठीक है सल्तनत आपने क्लास 12 का 9th वाले चैप्टर तो पढ़ा ही है जो कि मैं अभी पढ़ा रहा हूँ जो मुगल सामराज इस्थापित वाले दोस्तों उससे जश्ट पहले अपने हां भी सल्तनत काली था और आखरी जो सल्तनत के राजा थे वो थ बता दिया 1968 तक यह चलता रहा ठीक है 1968 तक और 1968 के बाद से 1968 से देख लो भाई अभी मनें गलती से 64 बोल दिया था 1968 से जो है यह चीज़े बदल गई और वहां पर अध्यचात्मक बनाली लागू कर दी गई अध्यचात्मक मतलब अमेरिका वाली जिसमें प्राइम मिनिस्ट की दरोतनी होती सीधा प्रेशिडेंट होते हैं राष्टपती होते हैं उसके बाद में दोस्तों 2005 में यहां पर एक इलेक्शन हुआ बेसिकली वह इलेक्शन नहीं था इसे जनता की मांग थी जन्मा संग्रे वगरा हुए तो उसके पता चला कि भाई यहां पर जो है अध्य दोस्तों वहां पर जो है mdp नाम के पाड़ी है यांगे मालदिव डमोक्रेटिक पाड़ी तो यह पाड़ी सासंगरी 2005 के बाद में यह जीती दी से दूस्तों आप कर यहां पर शालाते हुए लेकिन सारे कहीं बहुत सारे दोश होते हैं सबसे जादा आदर शाषन पढ़ाली तक में लोकतंदर को माना जा चुका है खैर हम लोग इनके रिस्टों के बारे में बात करेंगे तो जो इनके रिस्टे आपस में विगड़ते बनते हैं वह भी दोस्तों सिर्फ इसी वज़े से बिगड़ कि दोस्तों अब तक में तो हो सकता है भारत पाकिसान के रिष्ते बहुत जादा अच्छे होते हैं अब लोकतंदर कितना अच्छा है इसको अगर आप जानना चाहते इसके बारे में बात करना चाहते हैं तो थोड़ाँसा एक सर्वे किया गया है हाल फिलाल में एनी 7 देश से कितना ज्यादा अच्छा है तो दोस्तों यहां पर 62 परसेंट जो लोग थे दोस्तों उन्होंने बताया कि जो लोगतंत्र है वो ताना साही से बहुत अच्छा है आप देख सकते हो कि लोगतंत्र को बहतर बताने वाले लोग और कभी-कभी ताना साही को बहतर बताने वाले कभी किसे को कोई फर्क नहीं बढ़ता इसको बदाने वाली लोग किस देसे कितने लोग हैं जैसे की बांगला देस ते 69th वाएक जो बोलते हैं जब कि भारत जो तो यहां पर जो पाकिस्तान की जनता है उसको अब इतना भरोसा इतने उडिया है दोनों सतरकारों से कि वो सीधा बोलती हमारा तो काम हम है अपने आपी करेंगे जनता है सोस्ति होगी मैं ऐसा नहीं करूगी ऐसा करती ही है सोस्ति होगी तो डेफिनिटली यहां पर उन्होंने 49% लोगों ने कहा कि आमें कोई फार्की नहीं पड़ता चाहा लोकतंदर हो चाहे तो वहां पर राशतंदर या सैनिक शासन जो भी हो तो खैर आप देख सकते हो कि स्रीलंका के भी 51% लोग लोकतंदर को बहतर मानते हैं एक और दोस्तों प्रशन पूछा कि यहां पर कि लोकतंदर कितना बहतर है मतलब लोकतंदर कितना ज्यादा बहतर है लोकतंदर अगर है तो उससे कितनी ज्यादा अच्छी चीज़े हो पा इसमें से भी अगर हम लोग भारत की बात करें तो 92% लोग ऐसे थे जिन्होंने लोगतंदर को दोस्तों बहुत अच्छा माना मतलब अच्छा माना लेकिन उसमें तकरीबन वही 34-35% ऐसे लोग थे जिन्होंने लोगतंदर को बहुत अच्छा माना ठीक है तो बहुत उप्यु किस़ परकार कि शार्षिंद पढ़ा ली थी बांगलादेस के बाढ़ने की निपाल के B至aga पढ़ने और दोस्तो स्रि-लंगा ने बारे में पढ़ना है इस Azok art has माल्दीव और जो भूटान है दोस्तों इसके बारे में आपको नहीं पढ़ना है लेकिन बांगलादेश का और पाकिस्तान का कैसा रिलेशन है उससे में कोई मतलब नहीं ठीक है तो भारत और बांगलादेश भारत और नेपाल भारत और स्रिलंका भारत और पाकिस्तान इनके बीच में उन सारी चीजों को दोस्तों में यहां पर समझना है लेकिन ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके जरूर बताना अगर आपको कोई भी डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर पूछो इस वीडियो का प्लोट होने से लेकर के शाम के साथ बहुत की ताकि मैं आज ये के दिन पर जो भी आपके डाउट अगर आते ह क्या हुआ है तो पहली बार वीडियो देख रहो तो और सबसे बड़ी बात अगर आपने वीडियो पूरा देखा है तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिख करके बताना मुझे कि वीडियो पूरा देखा और मुझे बहुत अच्छा लगा तो आशा करता हूं सब कुछ ठिक ठ पूलां गएट